नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने कार्यक्रम ज्योतिष ज्ञान में और मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। दर्शकों, आज हम एक बेहद दिलचस्प और बेहद रोचक विषय पर बात करने वाले हैं। क्या है वो विषय जिस पर हम चर्चा करेंगे, जरूर बताएंगे आपको, मगर उससे पहले हमेशा की तरह आज भी स्वागत करते हैं हमारे बेहद खास मेहमान का। जी हाँ, the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji का। नमस्कार सर।
नमस्कार
सर, हर व्यक्ति चाहता है कि वो कहीं पर भी जाए तो लोग उससे बहुत प्रभावित हो, उसकी तरफ आकर्षित होना शुरू हो जाए।
जी।
तो व्यक्ति क्या कुछ ऐसा करे ताकि लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट हों, आज ये बताइए।
जी, आइए दर्शकों, बात करते हैं एक बहुत ही अच्छे सब्जेक्ट की कि हर व्यक्ति संसार में नेम और फेम चाहता है। क्या ऐसे भी उपाय हो सकते हैं कि उनको करने के बाद हर व्यक्ति हमारी तरफ आकर्षित रहे, हम कहीं भी जाएं, किसी भी महफिल की हम शान बन जाएं, है ना, किसी भी वज़्म में हमारे ही गीत गाए जाएं। तो ऐसा भी होता है, ऐसे भी उपाय होते हैं कि वास्तव में हम आकर्षण का केंद्र बन जाते हैं। तो आइए दर्शकों, आपकी जेब में पैसे कितने हैं ये बहुत बाद की बात है, लेकिन आपका व्यक्तित्व कैसा लगता है, आपकी आकर्षण, जो आपके अंदर एक आकर्षण की स्थिति है वो कैसी नज़र आती है। कई बार हम बहुत दिल के अच्छे होते हैं, कई बार क्यों अनेकों बार हम दिल के अच्छे होते हैं, लेकिन कई बार हमें लोग पसंद नहीं करते, हमें लोग लाइक नहीं करते। तो इसी समस्या को देखते हुए बहुत आपकी ऐसी मेल्स वगैरह आती रहती हैं कि आप ही हमें बताते हैं कि सर अब इस टॉपिक पर आप बोलें, हमें ऐसा समझाएं, ऐसा बताएं। तो आइए आपकी फरमाइश को हम पूरा करते हैं। ऐसे कौन से वो उपाय हैं कि जिनको करके व्यक्ति वास्तव में किसी महफिल की शान बन सकता, वास्तव में उस व्यक्ति के अंदर एक अद्भुत आकर्षण पैदा हो सकता, जहां जाएं सब आपसे बात करने के लिए लालायित रहे। कई बार हमारा कोई क्लासमेट होता है, रूममेट होता है, कुछ भी होता है, या हम किसी जॉब फील्ड में होते हैं, लेकिन हमें कोई पसंद नहीं करता, हमें कोई लाइक नहीं करता। तो इन सब खामियों को पूरा करेगा आज का ये विशेष विशेषांक। आइए शुरू करते हैं। अब आपको हम बताते हैं सबसे पहली बात कि ऐसे प्राणी को शुक्र की आराधना जरूर करनी चाहिए। खास तौर से शुक्रवार के दिन 21 बार एक बीज मंत्र हम बता रहे हैं शुक्र का, वो आपको पढ़ना चाहिए। उसको नोट करें, ओम द्राम द्रीम द्रोम शह शुक्राय नमः। दोबारा सुन लें, ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमः। इस मंत्र को शुक्रवार के दिन 21 बार हर प्राणी को अपने आकर्षण को ऊपर लाने के लिए जरूर पढ़ना चाहिए। दूसरी बात, शुक्रवार के दिन ही सफ़ेद रंग की वस्तुएं हमें दान करनी चाहिए। जितना भी आपसे हो सके यथासंभव हमें दान करना चाहिए। शुक्रवार और सोमवार के दिन हमें श्वेत वस्त्र ज़्यादातर कोशिश करके पहनने चाहिए। दूसरी बात, हमें स्फटिक की माला, जो स्फटिक की माला होती है, अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए। हमें स्फटिक की माला अपने गले में पहननी चाहिए। चाहे हम स्फटिक का एक सुंदर सा मनका लेकर के अक्सर अपने गले में पहना करें, ये भी आकर्षण को पैदा करता है। आप जो अपनी शर्ट में, कमीज़ में या जो बटन हम यूज़ करते हैं, या महिलाएं अगर कोई ऐसा ब्रेसलेट पहनती हैं तो उसमें भी स्फटिक की मणियाँ होनी चाहिए। इससे भी बहुत अच्छा आकर्षण आपके अंदर पैदा होगा। दूसरी बात, एक चीज़ और बताते हैं, जब आप घर से बाहर निकला करें, सबसे पहले सीधा पांव बाहर निकालें, फिर घर से बाहर निकला करें। इससे भी दिन भर के कार्य आपके शुभ और अच्छे होते हैं। और अब एक सबसे अद्भुत मंत्र मैं आपको बताने जा रहा हूं, जो दुर्गा सप्तशती में आपको मिलेगा। एक लाख एक परसेंट, नॉट हंड्रेड, एक लाख एक परसेंट इस मंत्र को जो पढ़ता है, अद्भुत व्यक्ति के अंदर आकर्षण पैदा होता है। मंत्र आप लिख पाएं तो लिख सकते हैं, नहीं तो दुर्गा सप्तशती में से भी इस मंत्र को आप नोट कर सकते हैं। मंत्र नोट करें, ओम ज्ञानी नाम अपि चेतांसी देवी भगवती हिसा बलादा कृष्य मोहाय महामाया पृच्छति। दोबारा बोलते हैं, ओम ज्ञानी नाम अपि चेतांसी देवी भगवती हिसा बलादा कृष्य मोहाय महामाया पृच्छति। हे भगवती, तुम बड़े बड़े ज्ञानियों के, ध्यानियों के चेत को उसमें प्रेम पैदा कर देती हो, बलादा, बलात्, जबरदस्ती उसमें प्रेम पैदा कर सकती हो। तो हे भगवती, जो ये मेरा समुदाय है या जहाँ मैं जाता हूँ, जाती हूँ, तो क्या मेरे प्रति एक लोगों का रुझान, एक मैं व्यक्तित्व का आकर्षण का केंद्र आप मुझे नहीं बना सकती? वास्तव में बना सकती। तो ये मंत्र अट्रैक्शन का मंत्र होता है। इस मंत्र को जब भी आप पढ़ें, माँ दुर्गा का ध्यान करके पढ़ें और चलते फिरते भी इस मंत्र को आप खूब पढ़ सकते हैं, कोई नुकसान नहीं। मंगलवार के दिन किसी भी निकट भगवती के मंदिर में जाकर के लाल रंग के फूल और प्रसाद चढ़ाते रहिए। मेरी तरह मस्तक के ऊपर लाल बिंदी लगा करके इस मंत्र को खूब अच्छे से पढ़ते रहिएगा। अद्भुत अद्भुत चमत्कार आपको इस मंत्र के नजर आने लगेंगे। अंतिम और लास्ट उपाय, अपने तकिए के नीचे अक्सर अपनी मदर का नाम रख करके सोया करें। कैसे साहब? तकिया है, पिलो है, अक्सर किसी अच्छे कागज़ के ऊपर माता का नाम लिख लें और माँ तो देखो हमेशा आपको आशीर्वाद ही देती हैं, तो माता का नाम लिख करके तकिए के नीचे सराहने रख करके अक्सर आप सोया करें। और जब आप सुबह उठें अपनी माता के चरणों को नमन किया करें।
आप करके देखें जनाब, अद्भुत आपको इस मंत्र का लाभ मिलेगा। इस छोटे-छोटे जो उपाय आज मैंने आपको बताए हैं, इनमें से जो भी उपाय आपको अच्छा लगा हो आप ज़रूर करें। आपके व्यक्तित्व में चार चांद ज़रूर लगेंगे। आपकी ये जो कमी बार-बार रहती है कि लोग हमें पसंद नहीं करते, हम व्यक्तित्व का बहुत अच्छा है, हमारा सब कुछ अच्छा है, फिर भी हम लोगों की आंखों में नहीं आ पाते, आप इसे करें, आप लाभ, आपको लाभ मिलेगा। बहुत पहले मैंने एक और अभूतपूर्व चमत्कारिक मंत्र बताया था, ओम हस्ती पिशाची लिखे स्वाहा, और एक और बताया था ओम वश्यमुखी राजमुखी स्वाहा। वश्यमुखी वश में करने वाली, राजमुखी राज दिलाने वाली, उन भगवती को मैं नमन करता हूँ। तो ये मंत्र भी आप रोज 21 बार जरूर पढ़ें, ओम वश्यमुखी राजमुखी स्वाहा, भगवती का ध्यान करके पढ़ें, अद्भुत चमत्कार आपके अंदर पैदा होगा। तो दर्शकों, बस आज के लिए इतना ही।
तो दर्शकों, आज आपने जाना कि कैसे आप अट्रैक्टिव बन सकते हैं और कैसे आप दूसरों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकते हैं। ऐसी ही बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त करने के लिए आप हमारे साथ ज़रूर जुड़ें, यूट्यूब पर हमें सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही। आपने अपना समय हमें दिया और इतनी विशेष जानकारी दी, बहुत बहुत धन्यवाद उसके लिए सर आपका।
नमस्कार।
शर्मा जी का मार्गदर्शन प्राप्त करने के लिए आप जानते ही हैं आपको करना क्या है। अगर आप शर्मा जी का मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहते हैं, व्यक्तिगत तौर पर उनसे मुलाकात करना चाहते हैं, तो दिए गए नंबर्स पर आप कांटेक्ट कर लें और पर्सनल अपॉइंटमेंट ले लें। या फिर अगर आप कहीं दूर दराज रहते हैं, किसी रीज़न से आपके लिए मुलाकात कर पाना मुमकिन नहीं हो पा रहा है, तो ऐसे में आप कॉल अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा। संस्थान में संपर्क साधने का समय रहेगा सुबह 10 से शाम 6 बजे के बीच में। चलने की दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
मैं, अब मेरा बेटा है जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है अभी, तो वो क्या था, मेरी कोई बात नहीं मानता था। सालों तक मेरा उसका झगड़ा चलता रहा और मेरे जो जानकार लोग थे उनसे मैं कहता था भाई मैं इससे हार जाता हूँ, क्योंकि मैं इसे कहता हूँ सुबह जल्दी उठा कर, ये कभी उठता नहीं। क्या हुआ कि मैं आपसे मिला आकर, कुछ आपने उसके लिए भी उपाय बताए, जो सारे उपाय मैं ही कर रहा हूँ। और आपको सुनकर बड़ी हैरानी होगी इस बात की कि जिस बच्चे को मैं कभी पूजा के लिए कहता था कि हनुमान चालीसा करो, तुम ये करो वो करो, वो कुछ नहीं करता था। आज मैं बड़ा हैरान हूँ कि सोमवार के दिन वो उठता है, खुद ही जो है वो मेरे घर में बेल का पेड़ भी लगा है, बेल के पत्ते तोड़ता है और उनके ग्यारह सेट बनाता है। कहाँ से उसने लिया मुझे पता नहीं, और भगवान शंकर पर जाकर जल चढ़ाता है, उन पर राम राम लिखता है। और ये सब जो मैं ये समझ पाया हूँ कि जो मैं दो महीने से आपका ये जो कर रहा हूँ मंत्र का जो है, तो मेरे ख्याल में इससे बड़ी उपलब्धि तो और कोई हो नहीं सकती। धन्यवाद।
प्रतिदिन अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त करने हेतु एवं अपने समस्त कष्टों के निवारण हेतु आप हमारे Facebook पेज से अवश्य जुड़ें। हमारा Facebook पेज है P R O F dot Dharmendra Sharma. इसी प्रकार से आप हमें यूट्यूब पर भी फॉलो कर सकते हैं।